katihar में barsoi की घटना की जितनी भी निंदा की जाए वह कम है।
ये सत्ता के मद में मदमस्त हैं विजेंद्र बाबू।
देखिए, सबसे बड़ा दुर्भाग्य है ना कि विजेंद्र बाबू का तो अब उम्र भी हो गया,
सरकार के ऊर्जा मंत्री कह विजेंद्र कुमार यादव जी कहते हैं
जनता की आवाज़ दबाने के लिए जनता का खून कराने में भी ये लोग नहीं चूक रहे हैं।
कि उपद्रवी जब उपद्रव करेंगे तो उन पे जो लाठियां और गोलियां चली है वह बिल्कुल जायज़ है।
तो अस्सी के आसपास पहुंचने वाले हैं, तो दिमाग थोड़ा काम करना बंद कर देता है।
यह मैं समझता हूं कि अपनी सरकार की सोच को वो दर्शाते हैं कि सरकार क्या सोचती है बिहार के नागरिकों के बारे में।
बुधवार को katihar के barsoi में प्रदर्शनकारियों पर पुलिस के द्वारा फायरिंग की गई है, इसमें दो लोगों की मौत हो गई, जिसके बाद से एक बार फिर से बिहार में सियासत तेज हो गई है। बिहार की विपक्षी पार्टियों के तमाम नेता एकजुट हो गए हैं और सरकार के खिलाफ अपना बिगुल फूंकने की बात करते हुए विपक्षी पार्टी के अलग अलग नेताओं का क्या कुछ बयान है, आइए सुनाते हैं।
ये सत्ता के मद में मदमस्त हैं विजेंद्र बाबू। नीतीश सरकार सत्ता के मद में मदमस्त है। जनता की आवाज़ दबाने के लिए जनता का खून कराने में भी ये लोग नहीं चूक रहे हैं। सत्ता आती है जाती है, लेकिन जनता की आवाज़ बुलंद रहेगी तभी देश बचेगा। ये लोग देश को बर्बाद करने में लगे हैं। ये लोग कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग हैं, अंग्रेजों के नीति पर चलने वाले हैं। जैसे गोली चला करके कांग्रेस और कम्युनिस्ट चलती है, उसी तरह से jdu का और राजद की जो सरकार है, जनता के हत्या करा करके उनकी आवाज़ को दबाने का काम कर रहा है। विजेंद्र बाबू, सत्ता में आप सब दिन बने नहीं रहेंगे, चुनाव आएगा और आप अपना औकात में आ जाएंगे, लेकिन जिस तरह से जनता की आवाज़ को आप दबाने का काम कर रहे हैं, जनता को दमन करने का काम कर रहे हैं, यह बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। इसका मैं घोर निंदा करता हूं।
ऐसे में क्या माना जाए कि अगर प्रदर्शनकारी हैं तो अपनी आवाज़ कहाँ उठाएं, कैसे उठाएं?
देखिए, ये माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जवाब देना चाहिए। ये विषय पर माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को बयान देना चाहिए कि जनता आवाज़ उठाए तो कैसे उठाए और कहाँ उठाए। जनता के आंदोलन को आप गोली चलवा करके आप दमन करिएगा, जनता का खून कराइएगा, यह बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। मैं मांग करता हूं बिहार सरकार से कि जिनकी मौत हुई है उनको एक करोड़ रुपया और उनके आश्रित को सरकारी नौकरी दी जाए और जो घायल हैं उनको पचास पचास लाख रुपया दिया जाए। या नहीं तो सरकार को जनता कभी माफ नहीं करेगी और कुर्सी से उतारने का काम बिहार की जनता करती है और आगे भी करेगी।
katihar में barsoi की घटना की जितनी भी निंदा की जाए वह कम है।
सामान्य सी बात को लेकर, मतलब सरकार द्वारा मूलभूत सुविधाओं को लेकर जब आम आवाम ना, बिहार के नागरिकों द्वारा जब प्रदर्शन किए जाते हैं और अपनी जायज़ मांगों को लेकर, बिजली की सुचारू आपूर्ति को लेकर एक सामान्य सी बात थी और उसको लेकर जब बिहार की तानाशाही पुलिस द्वारा उन पर जुल्मी तौर पर गोलियों से बौछार किया जाता है और जिसमें अभी तक दो लोगों की जो है जान जा चुकी है और एक गोली से घायल हैं और कई कई अन्य जो है घायल हैं उस घटना में, बावजूद सरकार के ऊर्जा मंत्री कह विजेंद्र कुमार यादव जी कहते हैं कि उपद्रवी जब उपद्रव करेंगे तो उन पे जो लाठियां और गोलियां चली है वह बिल्कुल जायज़ है। यह मैं समझता हूं कि अपनी सरकार की सोच को वो दर्शाते हैं कि सरकार क्या सोचती है बिहार के नागरिकों के बारे में। जब वो अपनी उचित मांगों को लेकर सड़क सड़कों पे उतरते हैं तो उन पे लाठियां चलाई जा सकती है, गोलियां भी चलाई जा सकती है, जिसे सरकार के ऊर्जा मंत्री जो बिल्कुल ऊर्जा विहीन हो गए हैं, मानसिक संतुलन खो गए हैं, दुर्भाग्य है ऐसे सरकार और सरकार के कबीने मंत्री के लिए। मतलब जिस तरह से उन्होंने संवेदनहीनता दिखाई है उसकी जितनी भी निंदा की जाए कम है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास इस घट घटना और उन उनके इस बयान की कड़ी निंदा करती है। लोग
सर, सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसा समय उत्पन्न क्यों होता है, माहौल क्यों होता है जब लोगों को सड़कों पर आना पड़ता है?
देखिए, बिजली देने में, जब बिजली के मूल्य का भुगतान करने में तमाम नागरिक सचेत हैं, सक्षम हैं और देने को राजी हैं, तो बिजली की आपूर्ति सुचारू रूप से करने की मांग बिल्कुल ही जायज है। कोई भी मांगेगा। अभी किसानों की समस्या है, आप देख रहे हैं अनावृष्टि का माहौल बना हुआ है पूरे बिहार में।
हालात क्यों ऐसे पैदा होते हैं कि लोगों को सड़कों पर आना पड़ता है? क्या वो अधिकारी के पास नहीं जाते हैं, क्या मंत्री के पास?
नहीं, जब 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 अधिकारी के अधिकारियों से बात नहीं बनती है तभी तो कोई सड़क पे उतरता है अपनी मांगों को लेकर। जब अधिकारियों से ही ये मामला निपट जाता और उनके समस्याओं का समाधान अधिकारी ही कर दिए होते तो मैं समझता हूं कि कोई प्रदर्शन की आवश्यकता ही नहीं पड़ती। तो अधिकारियों ने कहीं ना कहीं मजबूर किया नागरिकों को सड़कों पे अपनी मांगों को लेकर उतरने के लिए। और ऐसे में जब अनावृष्टि का माहौल बना हुआ है पूरे बिहार में और किसान का जो है मुख्य जो अभी फसल की बुआई चल रही है और उस समय बिजली का ना होना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। सरकार जो है अब जो महागठबंधन की सरकार, जब से नीतीश कुमार जी महागठबंधन के साथ आए हैं, राजद के साथ समझौता किया है, अब भी पूरे बिहार को लालटेन युग में ले जाना चाहते हैं। मैं बहुत गंभीरता से यह बात कहना चाहता हूं, पूरे बिहार में बिजली की हालत जो है वो एकदम त्राहिमाम की स्थिति कह लीजिए बनी हुई है। कभी बिजली आती है और कभी जाती है, यही देखने को मिलता है। जो आज से बीस और पच्चीस साल वर्ष पहले जो बिजली की स्थिति थी, फिर हम कहीं ना कहीं उसी दौर में जा रहे हैं।
देखिए, सबसे बड़ा दुर्भाग्य है ना कि विजेंद्र बाबू का तो अब उम्र भी हो गया, अब तो अस्सी के आसपास पहुंचने वाले हैं, तो दिमाग थोड़ा काम करना बंद कर देता है। इसीलिए हम लोगों के धर्म ग्रंथों में पहले जी जो राजा महाराजा थे तो उनको वानप्रस्थ दे दिया जाता था चौथेपन में। आंदोलन की उपज हैं मुख्यमंत्री जी भी और उनके बड़े भाई लालू प्रसाद जी भी, और ये vijendra yadav जैसे लोग जितने भी लोग हैं सब जेपी आंदोलन की उपज हैं, और उसके बाद इस तरह की भाषा बोलते हैं तो इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है। आप आंदोलनकारी को गोली मार देंगे तब तो फिर लोकतंत्र को ख़त्म कर दीजिए, तब तो फिर आप हिटलर के बारे में जो बोलते हैं और चल तो रहे हैं उसी के हिसाब से। पिछले कई आंदोलनों में आज तो अब तो पहले लाठियां चलती थी, अब गोली चलाने लगे हैं, अब तो कोई आंदोलन, अब डर से बताइए ना कौन आंदोलन करेगा, कोई सड़क पर अब निकलने को भी तैयार होगा क्या? तो इस तरह से इन लोगों का जो पैटर्न चल रहा है, जिस तरह से राजनीति को ये लोग एकदम से ख़त्म कर देने पर तुले हुए हैं, आने वाले समय में इनको उसका जवाब जनता खुद ब खुद देगी। गोली की जवाब कैसे दी जाती है ये जनता तैयार हो चुकी है।
तो ऐसे में क्या लगता है कि अब मान लीजिए किसी भी मुद्दे को लेकर के अगर अपनी बातों को रखा जाए तो कहाँ रखा जाए? क्योंकि प्रदर्शनकारी होते हैं वो कई जगह से थक हार जाते हैं, वो विभाग में जाते हैं, मंत्री के पास जाते हैं, उनकी बात नहीं सुनी जाती है, तब वो सड़कों पर आते हैं। तो ऐसे में अब वो अपनी आवाज़ को कैसे रखेंगे?
पानी को अगर ज़्यादा रोकने की कोशिश करिएगा ना तो बड़े से बड़े बांध को तोड़ देता है। तो जनता को इस ये लोग जिस तरह से रोकने की कोशिश कर रहे हैं, आने वाले समय में वही जनता इनको पटना में नहीं रहने देगी, पटना से भागने को मजबूर होना पड़ेगा। ये इस देश में कभी भी कोई भी ऐसा शासक नहीं चल सकता जो कि गोली की के दम पर जनता को दबा दे। जब ब्रिटिशर्स को यहाँ से भागना पड़ा तो फिर ये क्या चीज़ है? ये इनको तो लग रहा है ये तो बड़े भाई के साथ जाते हैं तो मतवाले हाथी की तरह हो जाते हैं, लगता है कि अब कोई है नहीं, हम बड़े भाई छोटे भाई मिल गए, पूरा बिहार इनके एकदम इनसे एकदम डर जाएगा। तो जंगल राज माफिया राज का तो हम लोग कहते ही थे, अब इसको क्या कौन सा राज कहा जाए? अब बताइए कि जनता, अब बिजली सरप्लस है पूरे देश में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के कारण दीनदयाल उपाध्याय जो कार्यक्रम उन्होंने चलाया बिजली के लिए, उसके माध्यम से घर घर तक बिजली गई। और आपको याद होगा इस पाँच छः महीने पहले, सात महीने पहले तक बिजली की कोई कमी नहीं थी। आज अचानक से क्या हो गया? कोई जिला मुख्यालय नहीं है जहां की ये चौबीस घंटा बिजली देने में सक्षम हो पा रहे हैं। पटना में मुश्किल है, पटना की स्थिति आप देख लीजिए। तो हर मामले में फेल हैं, कहीं कोई इनके यहाँ काम तो होता नहीं है। आर सी पी सिंह कहते थे भूंजा पार्टी, तो भूंजा सरकार चल रही है, भूंजा पार्टी करा के ये काम कर रहे हैं। एक एक आदमी के पास पाँच पाँच छः छः विभाग है। विजेंद्र बाबू के पास कितने दिनों से यह विभाग पड़ा हुआ है। अब वो तो दिन भर उनके मंत्री तो नशा मुक्ति अभियान मुख्यमंत्री जी का है और सब उनके मंत्री जो है गुटखा चबाते रहते हैं। ये लोग गुटखा मंत्री है ना, इन लोगों को तो पब्लिक को गोली लग जाए, कुछ भी हो जाए, इनको क्या फ़र्क पड़ना है। सरकार इधर से उधर हो जाए, विजेंद्र बाबू तो मंत्री रहेंगे रहेंगे। मुख्यमंत्री जितने दिनों से मुख्यमंत्री बीच में हट भी गए लेकिन विजेंद्र बाबू नहीं हटे, तो विजेंद्र बाबू को क्या पता चलेगा, ये तो राजशाही वाले लोग हैं।
तो जैसा कि जिस तरह आपने सुना कि बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता हो, चाहे फिर वो हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के हों या फिर एल जे पी के प्रदेश प्रवक्ता हों, तमाम लोगों का बयान है कि ऐसे उलूल जुलूल बयान देकर के सरकार ये दिखाना चाह रही है कि आज पूरे राज्य में सरकार जो चाहेगी वही करेगी। आज पूरी तरह से दमनकारी नीति अपना रही है और जो लोग अपनी मांगों को लेकर के सड़कों पर उतरेंगे उनके खिलाफ सरकार के द्वारा, पुलिस के द्वारा कार्रवाई की करवाई जाएगी। बता दें कि जिस तरह से katihar मामले को लेकर के मंत्री vijendra yadav के द्वारा एक बयान दिया गया है कि जो भी प्रदर्शनकारी प्रदर्शन करेंगे और बदमाशी करेंगे उन पर लाठियां चलेगी और गोलियां चलेगी, जिसके बाद से विपक्षी पार्टियों के द्वारा पलटवार किया गया है और कहा गया है कि आने वाले समय में सरकार को ये जनता सबक सिखा करके रहेगी, तब इन्हें समझ में आएगा कि ये दमनकारी सरकार कैसे चल रही थी। कैमरा पर्सन ऋतिक के साथ ज्ञानेंद्र वर्मा, Darsh News, पटना।